हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों मैं हूं शिवा और लेकर आया हूं आपके लिए डिफेंस स्पेशल जनरल नॉलेज। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए केवल 10 क्वेश्चंस लेकर आया हूं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आता हूँ इसी टाइप की डिफेंस की जनरल नॉलेज से संबंधित वीडियोस और करंट अफेयर्स और जॉब नोटिफिकेशन। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को भी लाइक ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन, एशिया के सबसे बड़े मरुस्थल का नाम बताइए। एशिया के सबसे बड़े मरुस्थल का नाम बताइए। ऑप्शन हैं आपके, option A Gobi, option B Thar, option C Taklamakan and option D Karakum. तो क्वेश्चन नंबर वन का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए गोबी। तो एशिया का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है उसका नाम है गोबी। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा आज का दोस्तों, निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? तो ऑप्शन हैं आपके, option A Manipur, option B Tripura, option C Mizoram and option D Meghalaya. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए मणिपुर। तो दोस्तों त्रिपुरा, मिजोरम और मेघालय की सीमा जो है बांग्लादेश से मिलती है। मणिपुर है इसकी सीमा में बांग्लादेश से नहीं मिलती है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए मणिपुर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में मिल निर्मित कपड़े का सर्वाधिक उत्पादन प्राप्त होता है। भारत में मिल मिल से जो निर्मित कपड़ा बनता है उसका सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य से प्राप्त होता है? तो ऑप्शन है आपके दादर एवं नगर हवेली, ऑप्शन बी गुजरात से, ऑप्शन सी महाराष्ट्र से एंड ऑप्शन डी पंजाब से। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी गुजरात। तो जो मिल से निर्मित कपड़ा होता है वो सबसे ज़्यादा भारत के गुजरात राज्य में उत्पादन होता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का correct answer option B Gujarat. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में संचार का सर्वाधिक सुलभ माध्यम क्या है? भारत में संचार का सर्वाधिक सुलभ माध्यम क्या है? मतलब इस क्वेश्चन को हम इस तरह से भी बोल सकते हैं कि भारत में संचार का सबसे अच्छा और सबसे सस्ता, सबसे आसान तरीका क्या है? तो ऑप्शन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। ऑप्शन है option A cinema, option B समाचार पत्र, option C radio and option D Doordarshan. तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी समाचार पत्र।
तो दोस्तों समाचार पत्र जो है कि बहुत ही सस्ते से और हर जगह उपलब्ध होता है, इसलिए संचार का सबसे सुलभ माध्यम भारत में समाचार पत्र ही है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी समाचार पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष अपने पद पर कब तक बना रह सकता है? मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष अपने पद पर कब तक बना रह सकता है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए सत्तर वर्ष की अवधि तक, ऑप्शन बी पाँच वर्ष तक, ऑप्शन सी छः वर्ष तक एंड ऑप्शन डी ए तथा बी में जो भी पहले हो। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी ए या बी जो भी पहले हो जाए, मतलब या तो उसकी सत्तर साल की अवधि तक, सत्तर साल तक उम्र हो जाए या उसका कार्यकाल पाँच साल पूरा हो जाए, तब तक वो अपने अध्यक्ष के पद पर बना रह सकता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का correct answer option D A तथा बी जो भी पहले हो जाए। अगर उसकी एज है जो सत्तर साल पहले हो जाती है और उसका कार्यकाल पाँच वर्ष नहीं हो पाता तब भी उसको रिटायर होना पड़ेगा। और अगर उसकी एज सत्तर साल नहीं होती है, कार्यकाल पाँच साल हो जाता है, तब भी उसको अपने कार्यकाल से इस्तीफा देना होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आपसे किसी भी इम्पोर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो दोस्तों इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसरो ने भारत के पहले उपग्रह का निर्माण किया जिसे डैश के रूप में जाना जाता है। मतलब इसरो ने भारत के पहले उपग्रह का निर्माण किया था जिसे किसके रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन है आपके option A Bhaskar, option B Rohini, option C Aryabhata and option D INSAT. तो दोस्तों इसरो ने जो भारत का पहला उपग्रह बनाया था उसका नाम क्या रखा था? तो उसका नाम था, भारत के पहले उपग्रह का नाम था ऑप्शन सी आर्यभट्ट। मतलब भारत का जो पहला उपग्रह था जिसको इसरो ने बनाया था उसका नाम था आर्यभट्ट। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी आर्यभट्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, साइबर आतंकवाद के अपराध के हेतु कितना दंड है? मतलब साइबर आतंकवाद के अपराध के हेतु कितना दंड है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए दस वर्ष तक का कारावास और जुर्माना, ऑप्शन बी कारावास जो आजीवन कारावास तक हो सकेगा, ऑप्शन सी मृत्युदंड एंड ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी कारावास जो आजीवन कारावास तक हो सकेगा। मतलब उसके लिए जेल होगी जो कि उसकी कोई सीमा नहीं होगी, वो आपके लिए उम्र कैद भी हो सकती है। तो ये साइबर आतंकवाद का अपराध होगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी कारावास जो आजीवन कारावास तक हो सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किसे देश के नए वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? हाल ही में किसे देश के नए वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन से आपके option A Ashok Lavasa, option B Neeraj Kumar, option C Rajiv Gauba and option D Hasmukh Adhia. तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका option C Rajiv Gauba. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय नौसेना के अध्यक्ष के पद को क्या कहते हैं? भारतीय नौसेना यानी कि जो नेवी है, इंडियन नेवी के जो अध्यक्ष होता है उसके पद को हम क्या कहते हैं, मतलब उसका रैंक क्या होती है? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए भारतीय नौसेना का जनरल, ऑप्शन बी भारतीय नौसेना अध्यक्ष, option C admiral and option D नौसेना प्रमुख। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी होगा एडमिरल। तो भारतीय नौसेना के जो अध्यक्ष के लिए बोलते हैं, हम बोलते हैं उसके लिए एडमिरल। इसी तरह से आर्मी का जो अध्यक्ष होता है उसके लिए बोलते हैं जनरल, और जो एयरफोर्स का चीफ होता है उसके लिए बोलते हैं चीफ ऑफ एयर स्टाफ। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी एडमिरल। जो भारतीय नौसेना के अध्यक्ष के पद को क्या कहा जाता है? एडमिरल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, रिक्शा किस भाषा का शब्द है? रिक्शा किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए चीनी, ऑप्शन बी अरबी, ऑप्शन सी जापानी एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा पुर्तगाली। तो आपको बताना है कि रिक्शा किस भाषा का शब्द है। ऑप्शन आपके सामने आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी रिक्शा जो है वो जापानी भाषा का शब्द है। तो ये थे दोस्तों हमारे दस क्वेश्चंस। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपसे किसी भी इम्पोर्टेंट वीडियो की इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों, THANX FOR WATCHING. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।